किसी ने क्या खूब कहा है कि कचरे में पैदा हुआ कचरा ही रहूँगा, ये जमाने की सोच है। बड़ा हुआ तो देखा यहाँ तो सबकी अलग ही मौज है। जब भी खुद को साबित करने की कोशिश की, जब भी खुद को साबित करने की कोशिश की तो सामने देखा मुझे रोकने वालों की फौज है। और लोगों को है सब कुछ करने की आजादी, पर मुझे तो लोगों को छूने तक की रोक है। और इसी शायरी के साथ हम आज का अपना ये चैप्टर lost spring स्टार्ट करने वाले हैं बच्चों। बहुत ही एक प्यारा चैप्टर जो कि अनीस जंग ने लिखा, और इस चैप्टर के जरिए कहीं ना कहीं वो हमें बताएँगी कि हम लोग जो पढ़ाई कर पा रहे हैं, जो घरों में रह पा रहे हैं, अच्छा खाना खा पा रहे हैं, क्वालिटी एजुकेशन प्राप्त कर पा रहे हैं, हम लोग कितने ज्यादा लकी हैं। हम लोग सारा दिन अपने आप को कोसते रहते हैं, मैं ऐसी क्यों नहीं दिखती हूँ, मैं मोटी क्यों हूँ, मैं पतली क्यों नहीं हो जाती हूँ, मेरे पास ये वाली गाड़ी क्यों नहीं है, उसके पास ये है, मेरे पास ये क्यों नहीं है। आज इस चैप्टर को पढ़ने के बाद शायद आपके दिमाग से वो सब चीजें निकल जाएँगे और आप भगवान को thank you बोलेंगे कि thank you God, thank you so much for all this. आज की इस कहानी के अंदर अपने आप में दो कहानियाँ हैं, दो कैरेक्टर्स आप लोगों को दिखेंगे, जिसमें एक है मुकेश का कैरेक्टर और दूसरा है साहिब का कैरेक्टर। हमारी जो पहली कहानी हम आज के इस लेक्चर में करेंगे वो है साहिब की कहानी। आखिरकार क्या है साहिब की कहानी, कौन है साहिब, क्या वो हमारे जैसा ही कोई है या हमसे अलग है, या सिचुएशंस ने उसे अलग बना दिया है। बहुत सारी अनदेखी अनसुनी बातें, बहुत सारे अनदेखे अनसुने एक्सपीरियंसेस आज इस चैप्टर के जरिए हम सीखेंगे। lost spring चैप्टर, यहाँ पर आप मेरे पीछे एक तस्वीर देख रहे हैं और शायद इस तस्वीर को देखने के बाद आपको लग रहा होगा कि अरे यार इतना सारा कचरा, पर ये क्या है? ये हम ही लोग तो हैं। ये किसने फैलाया है, ये किसने किया है? हम लोगों ने ही तो किया है। और जिन लोगों से हम दूर भागते हैं, जिन लोगों को हम छूने नहीं देते हैं चीजों को, वो लोग हमारा ये कचरा साफ करते हैं। वो लोग एक्चुअल में कहीं ना कहीं हमें क्या करते हैं, वो लोग एक्चुअल में कहीं ना कहीं हम जिन सिचुएशंस में रह रहे हैं, साफ सुथरे रह रहे हैं, अच्छे एनवायरनमेंट में रह पा रहे हैं, इनकी वजह से ही तो रह पा रहे हैं। ये अपनी जिंदगियों को खत्म कर करके हमारे लिए हमारा एरिया साफ कर रहे हैं। आप यहाँ पर एक तस्वीर देख सकते हैं और यहाँ पर एक छोटा सा बच्चा देख सकते हैं, शायद वो इस कूड़े के ढेर में अच्छे से दिख भी नहीं रहा है और वो यहाँ पर कुछ ढूंढ रहा है। मान लीजिए ये बच्चा कौन है, मान लीजिए ये बच्चा मुकेश है।
आज की इस कहानी के अंदर english का ये आपका क्लास है, फर्स्ट क्लास है, फर्स्ट सेशन है मेरे साथ। एंड दो कहानियां, जैसे मैंने आपको बोला कि एक कहानी के अंदर sometimes I find a rupee in the garbage and I want to drive a car, ये दो कहानियां हम पढ़ेंगे। ये जो गार्बेज वाली कहानी है ये आज की क्लास के अंदर होगी, जिसमें बात होगी मुकेश, अ, साहिब की। मुकेश हमारा कार ड्राइवर वाला है, ठीक है। अब क्या-क्या चीजें होंगी जो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली चीज मैं आपको चैप्टर के बारे में बताना चाहूंगी, क्योंकि चैप्टर के बारे में चैप्टर पढ़ने से पहले जानना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो आखिरकार किन चीजों की बात की गई है इस चैप्टर के अंदर, आइए देखते हैं। The story Lost Spring deals with the deplorable condition of poor children who get forced to miss the simple joyful moments of childhood because of their socio economic condition. कहने का एक सिंपल सा मतलब यह है कि जो कहानी है lost spring, मैं अभी इसके टाइटल का सिग्निफिकेंस भी आप लोगों को बताऊंगी। ये जो कहानी है lost spring, ये डील करती है deplorable condition of poor children की, ये जो बहुत ही बुरी डेप्लोरेबल कंडीशन होती है, एक बहुत ही, अ, मतलब आप समझ लो कि ब-, बुरे से भी बुरी कंडीशन जो है किनकी, इन गरीब बच्चों की, जिनको जबरदस्ती कहीं ना कहीं काम करवाया जाता है और जबरदस्ती उनकी जिंदगी के अच्छे मोमेंट्स जो हैं उनके बचपन के, वो उनसे छीन लिए जाते हैं because of their socio economic condition. उनकी जो सामाजिक आर्थिक कंडीशन है, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन है, उसकी वजह से उनसे उनके बचपन को छीन लिया कहीं ना कहीं गया है। They are meant to learn, not to earn. कुछ सीखने वाली उनकी उम्र है, ना कि कुछ कमाने वाली। These children are not given opportunity of schooling. ना इन लोगों को स्कूलिंग की अपॉर्चुनिटी मिली है, and are compelled to start working early in life. और कहीं ना कहीं कंपेल, मजबूर कर दिया गया है उन लोगों को कि इतनी छोटी उम्र में उन्हें काम करना पड़ रहा है। The author Anees Jung strives hard to advocate elimination. Author Anees Jung, हमारी जो ऑथर अनीस जंग है, स्ट्राइव्स हार्ड, ये कड़ी तरीके से एक, अ, अ, जोर डाल रही है किस चीज के ऊपर, टू एडवोकेट। एडवोकेट मतलब ये वकालत कर रही है, किस चीज की वकालत कर रही है, elimination of child labour through her book. उनकी ये जो किताब है स्टोरीज ऑफ स्टोलन चाइल्डहुड, इसमें ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं। वो देश में अलग-अलग जगह घूमी और वहां पर अलग-अलग जगह पर जो ये गरीब बच्चे हैं और जो काम कर रहे हैं, जो चाइल्ड लेबर है, उन कहानियों को शेयर किया। एंड एक्चुअल में she is trying to eliminate this thing from society. वो क्या कोशिश कर रही है कि ये जो चीज है समाज से बिल्कुल खत्म कर दी जाए।
और ये वकालत कर रही हैं इस चीज की, साथ दे रही हैं मतलब इस चीज का। ओके, चलिए, सो बैकग्राउंड क्या है lost spring का अगर हम जाने, poverty is considered a legacy. आप इस चैप्टर के जरिए ये जानेंगे कि कैसे पोवर्टी जो है इन लोगों ने, मतलब अगर आप इन गरीब लोगों के बीच में जो ये काम सब करते हैं इनके बीच में अगर जाएँगे और आप इनसे बात करेंगे, जो कि अनीस जंग ने की, मैं अभी कहानी जब शुरू करूँगी अभी बैकग्राउंड स्टोरी बता रही हूँ, तो तब उन्हें पता चला कि यार एक्चुअल में कहीं ना कहीं इन लोगों ने इस गरीबी को अपनी विरासत मान लिया है, लेगेसी मान लिया है, अपनी हेरिटेज मान लिया है, right. And grinding poverty in India, दूसरी चीज ग्राइंडिंग पॉवर्टी मतलब एक इस तरीके की गरीबी जिससे आप कभी भी बाहर नहीं निकल सकते, लगातार आप उसके अंदर एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, पिस रहे हैं। एक्सपोजेस दी अंडरबेली, अंडरबेली मतलब होता है वीकनेस किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की, कहने का मतलब कोई भी कमजोर भाग। तो ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के जरिए जो दोनों कहानियाँ हैं वो हमें कहीं ना कहीं इंडिया की जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है वो हमारा एक कितना कमजोर भाग है हमारे देश का, उसको भी सामने लाकर खड़ा करता है। यहां तक सब कुछ क्लियर हुआ। अब बैकग्राउंड के अंदर बेरहमी भी दिखाई गई है, मतलब कि कहने की बात है कि सोसाइटी के अंदर कैसे पॉलिटिकल क्लास और कैसे हमारा जो समाज है वो बेरहम है इन लोगों के प्रति। ये जितने भी लोग हैं, आ, जैसे बैंगल मेकिंग की, सॉरी क्या हो गया, या जैसे बैंगल मेकिंग की अगर बात की जाए, ठीक है, तो फिरोजाबाद की एक कहानी है जो मुकेश की कहानी है, और सीमापुरी इलाका एक दिखाया गया है जो कि आउटस्कर्ट्स में दिल्ली के, मतलब कि बिल्कुल दिल्ली के बाहर जाके जो पेरिफेरी होता है वहाँ पर जाकर जो एक पूरा स्लम एरिया है वहाँ पर जो लोग रहते हैं उनके बारे में बताया गया, and how society and political class treats these children. इन बच्चों को कैसे वो क्लास ट्रीट करती है, इन बच्चों को कैसे आ, आ, हम बोल सकते हैं कि दूर रखा जाता है, ठीक है, बेसिक नीड्स से, बेसिक रिसोर्सेज से, बेसिक राइट्स से, उसके बारे में यहाँ पर बात होगी। तो अभी तक मैं ये आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये तो समझ में आ गया होगा कि चैप्टर होने किस बारे में वाला है। अब देखिए सिग्निफिकेंस टाइटल का देखना बहुत जरूरी है, बिकॉज एग्जाम में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है इसके टाइटल से रिलेटेड। सो टाइटल दिया हुआ है हमें lost spring, the stories of stolen childhood. Spring का जो मौसम होता है उसमें आप देखते हैं कि नई नई कलियाँ खिलती हैं, छोटी छोटी, राइट। स्प्रिंग का जो मौसम होता है नई नई कलियाँ खिलती हैं, बाहर आती है। यहाँ पर स्प्रिंग को चाइल्डहुड से कंपेयर किया गया है। चाइल्डहुड मतलब बचपन से कंपेयर किया गया और लॉस्ट बोला गया है जो चीज खो गई है, तो खोया हुआ बचपन। ये कहानी है उस खोए हुए बचपन की, स्टोलन चाइल्डहुड, जो चुरा लिया गया उनसे बचपन, उसके बारे में ये कहानी है। The title signifies how childhood often compared to spring, कि कैसे हम बचपन को स्प्रिंग से कंपेयर करते हैं, and marked by fun. So बचपन में मजाक, मस्ती, खुशी, उल्लास, फ्रॉलिक मतलब फन मतलब मेरीमेंट, इन सब का मतलब क्या होता है? फन, उल्लास, खुशी, joy. Okay, is snapped away, snapped away मतलब छीन लिया जाता है, स्नैप्ड अवे छीन लिया जाता है फ्रॉम द चिल्ड्रन, बच्चों से। तो कैसे ये बचपन छीन लिया जाता है इन बच्चों से, कैसे ये मजबूर हो जाते हैं। आइए फटाफट से देखते हैं प्लॉट जो है कहानी का। दो कहानियां मैंने बोला, एक रैग पिकिंग की कहानी है। अब रैग पिकर मतलब जो कूड़ा उठाने वाले होते हैं वो, ठीक है। और बैंगल मेकिंग इन फिरोजाबाद, कि भाई जो चूड़ियां बनाने का काम है Firozabad, largest glass blowing industry के नाम से जाना जाता है। क्लियर। पहली कहानी मैंने आपको बताया कि आ, हमारी साहिब के बारे में होने वाली है। तो वैसे दोनों कहानियों के अंदर कैरेक्टर्स जो होंगे, एक तो हमारी नैरेटर है जिनका नाम है अनीस जंग, Sahib Alam, a rag picker in Seemapuri, right, and a man from Udupi, the priest and his son. हम जो आज की कहानी में पढ़ने वाले हैं उसके अंदर हमें ये तीन कैरेक्टर्स मिलने वाले हैं, ठीक है। जो दूसरी कहानी हम पढ़ेंगे, सविता, मुकेश, एक बूढ़ी महिला, मुकेश की भाभी, उसके भैया, उसकी ग्रैंड मदर और उसके ग्रैंडफादर और फादर, ये सब कैरेक्टर्स उसके अंदर होंगे। मेन कैरेक्टर वैसे भी उसके अंदर मुकेश ही है जिसके अराउंड पूरी स्टोरी रिवॉल्व करेगी। और हमारी आज की कहानी में भी मेन कैरेक्टर साहिब आलम, उसका पूरा नाम है साहिब आलम। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, साहिब आलम से रिलेटेड बात भी इस चैप्टर में आपको बताई गई है। अब हम शुरुआत करते हैं हमारे चैप्टर की। जब चैप्टर की शुरुआत होती है तो हमारी जो अनीस जंग है वो देखती हैं, मतलब काफी टाइम से वो जहाँ रह रही होती है, रोज सुबह वो देखती हैं कि कुछ बच्चे आते हैं, गैंग आता है, एक आर्मी आती है, और इन आर्मी को बोला गया है नंगे पैर आती है ये आर्मी, ठीक है। ये जो आर्मी आती है, आर्मी आने का मतलब है ये जो बच्चे सुबह सुबह चारों तरफ वहाँ दिखाई देते हैं ये नंगे पैर होते हैं। और ये बच्चे अक्सर मॉर्निंग बर्ड्स की तरह, मॉर्निंग बर्ड्स बोले गए हैं इनको, कि सुबह सुबह पक्षी होते हैं ना, केवल सुबह सुबह दिखाई देते हैं एंड दोपहर होते होते ये सब गायब हो जाते हैं। ये रैग पिकर्स भी, ये छोटे छोटे बच्चे भी अपने कंधे पर झोला लेकर सुबह सुबह दिखाई देते हैं और दोपहर होते होते तक गायब हो जाते हैं। बोला गया है कि ये सभी बच्चे बिल्कुल नंगे पैर रहते हैं। रोजाना अनीस जंग इनको देखती और दोपहर होते होते तक ये गायब हो जाते। अब अनीस जंग जो हैं वो एक दिन इन बच्चों से बात करती हैं, राइट। ये बच्चे आखिरकार सबसे पहले हमें बताना होगा हैं कौन। ये बच्चे हैं बांग्लादेश में ढाका से आए हुए रिफ्यूजीज, शरणार्थी।
ढाका में अक्सर बहुत ज्यादा बारिश के कारण फ्लड आता है, जिसकी वजह से इन सभी लोगों के घर, खेत, खलियान सब कुछ तबाह हो जाते हैं और वहां पर इनके पास कमाने खाने के लिए कुछ भी नहीं बचता। तो 1971 में, 1971 में सीमापुरी का जो इलाका है दिल्ली के अंदर, वो 10,000 रैग पिकर्स का घर बना। कितने रैग पिकर्स का घर बना? 10,000 रैग पिकर्स का घर बना, जिसमें ज्यादातर बांग्लादेशी रिफ्यूजीज थे जो कि 1971 में आए थे। 1971 में आए थे। आपने देखा बाढ़ की वजह से इन लोगों के घर डूब जाते हैं, वहां कच्चे घर हैं, इन लोगों की हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। सीमापुरी जो है दिल्ली में, उसके अंदर 10,000 से ज्यादा, ये टर्म याद रखना, कितने ज्यादा, 10,000 से भी ज्या-, ज्यादा रैग पिकर्स जो है वो इस इलाके में रह रहे हैं। क्लियर? अब वो मिलती है साहिब से, जो कि एक रैग पिकर है, who scrounges for gold in the garbage dumps. कब मिलती हैं वो? जो कि कूड़े के ढेर में क्या कर रहा था? कुछ ढूंढ रहा था। कूड़े के ढेर में क्या कर रहा था? कुछ ढूंढ रहा था। क्या ढूंढ रहा था? कूड़े के ढेर में कोई क्या ढूंढ सकता है? आप क्या ढूंढ सकते हैं? मैं क्या ढूंढ सकती हूँ? हमारी कोई चीज गुम जाए तो बेशक हम फिर भी ढूंढ लेंगे, राइट? पर क्या आप जल्दी से कूड़े में हाथ डालते हैं कुछ ढूंढने के लिए? नहीं, बहुत कम होता है ऐसा। अब यहां लिखा है scrounges for gold. What is this gold? Gold बेटा यहां पर है वैल्यूएबल थिंग। वैल्यूएबल थिंग मतलब कुछ कीमती। अब इनके लिए जो गोल्ड है, इन छोटे-छोटे बच्चों के लिए जो गोल्ड है वो क्या है? अ रुपी। कभी-कभी इन्हें एक रुपया या दस रुपए का नोट कूड़े के अंदर मिल जाता था, जिसकी वजह से क्या होता, ये लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते और, और जल्दी-जल्दी ढूंढना शुरू कर देते। हम बहुत सी बार अपनी पुरानी जीन्स निकालते हैं और उसकी पॉकेट्स चेक करते हैं। अगर हमें पैसे मिल जाते हैं तो हम कितना खुश होते हैं। फिर हम सारी पॉकेट्स चेक करते हैं, सारी जीन्स की पॉकेट्स चेक करते हैं। करते हैं या नहीं करते हैं? क्यों करते हैं? इन दैट होप, उस आशा के लिए। कौन सी आशा के लिए? कि शायद हमें और कुछ भी मिल जाए, शायद हमें और कुछ भी मिल जाए। तो जब ये बच्चा कूड़े के ढेर में कुछ ढूंढ रहा था, तब अनीस जंग आके इससे मिलती है, राइट? और उससे पूछती है कि तुम क्या कर रहे हो भाई? तो वो बताता है कि मैं एक रुपया या दस रुपया का, मुझे बहुत सी बार इसमें पैसे मिल जाते हैं तो मैं वो ढूंढ रहा हूं।
तो ये जो छोटा बच्चा है इसके लिए कहीं ना कहीं ये जो गार्बेज है ये वंडर्स से भरी हुई एक चीज है, रैप्ड विद वंडर्स। कहने का मतलब है कि इसे इसमें कभी भी कुछ भी मिल सकता है जिससे ये खुश हो सकता है, राइट? लेकिन जो इसके मदर एंड फादर हैं, जो इनके पेरेंट्स हैं, उनके लिए ये मीन्स ऑफ सर्वाइवल है। क्या है इनके लिए ये मीन्स ऑफ सर्वाइवल? मतलब जिंदा रहने का एक सोर्स है, एक जरिया है, एक तरीका है, right? Sahib belongs from a refugee family from Bangladesh. वो एक रिफ्यूजी फैमिली से बिलोंग करते हैं बांग्लादेश की, जो लोग सीमापुरी में आकर बस गए हैं। फॉर एग्जाम्पल इस तरीके का एरिया है यहाँ पर, जहाँ यहाँ आपको चारों तरफ कूड़ा ही कूड़ा दिखाई दे रहा होगा। And they are living in these transit shacks. Transit shacks क्या होते हैं? शरणार्थी जिन घरों में रहते हैं, जो टेम्परेरी घर होते हैं, उन्हें हम ट्रांजिट, ट्रांजिट मतलब टेम्परेरी, शैक्स मतलब हट। तो ये जो इन झोपड़ियों में रहते हैं जो टेम्परेरी होती हैं, ठीक है। So they believe that their transit shack are a better place than their native villages that provide no food. तो इन यहाँ पर लो रहने वाले लोगों का मानना ये है कि यार हमारे लिए ये जो, आ, टेम्परेरी घर है यहाँ पर इस सीमापुरी के इलाके में, इस कूड़े के बीच, कहीं ना कहीं ये हमारे लिए बहुत ठीक है। क्यों? क्योंकि जहां से हम आए हैं वहां पर हमें खाने के लिए कुछ भी नहीं है। So this is better, at least हमें एकिंग स्टमक एक टर्म यूज की गई है, मतलब हमें रात को भूखे पेट तो कम से कम नहीं सोना पड़ता। सारा दिन कुछ खाओगे नहीं तो रात में पेट दर्द होगा ना, तो वो ये बात यहाँ पर बोल रहे हैं, right? Once in a while the children manage to find coins and rupee notes in the garbage heaps. कि कभी-कभी ऐसा हो जाता है, चिल्ड्रन मैनेज टू फाइंड, कि कभी-कभी बच्चों को कॉइन्स या फिर रुपी नोट्स जो है वो मिल जाते हैं गार्बेज के ढेर में। The author notices how such occasional findings help the children to cling on to hope and life. और जो ऑथर है वो ये नोटिस करती हैं कि कैसे such occasional findings, occasional findings जो चीज कभी-कभी हो, रोजाना उनके साथ ऐसा नहीं होता, कभी-कभी ये जो चीजें उन्हें मिल जाती हैं ये कैसे मदद करती हैं इन बच्चों की to cling on to hope and life. इनकी होता है ना कि लाइफ में अगर एक होप हो, एक तिनके का ही सहारा बहुत होता है जिंदा रहने के लिए, भाई होता है या नहीं होता है, बस उसी की बात यहाँ पर की गई। अब जब अनीस जंग उनसे पूछती है तो वो यही जवाब देता है कि बहुत सी बार मुझे यहाँ पर एक रुपया या दस रुपए का नोट या ऐसा कुछ मिल जाता है, ठीक है, और फिर उसके चक्कर में वो और ज्यादा स्क्राउंज, स्क्राउंजिंग वर्ड ध्यान रखना कि वर्ड काफी ज्यादा यूज हुआ है। अब अनीस जंग जो है वो कहीं ना कहीं उससे ये सवाल पूछना तो नहीं चाहती थी, पर उन्होंने पूछ लिया क्या कि तू यहाँ पर कूड़े के ढेर में ये सब ढूंढ रहा है, स्कूल क्यों नहीं जाता? और ये सवाल बिना सोचे समझे शायद मैंने भी बहुत लोगों से पूछा होगा, बहुत बच्चों से पूछा होगा जो मुझे अक्सर दिखते हैं ऐसे, और शायद आप लोगों ने भी पूछा होगा। और मुझे उस दिन के बाद से, ये कहानी पढ़ने के बाद से लगा कि मुझे ऐसा सवाल कभी भी किसी से नहीं पूछना चाहिए।
Right? This is the wrong question you can ask to someone, because पढ़ना सब चाहते हैं, शायद कोई दिक्कत परेशानी होगी, कोई रीजन होगा तभी वो नहीं पढ़ पा रहे हैं। Author advises him to go to school. वो बोलती है तो यहाँ पर ये सब कर रहा है तो स्कूल क्यों नहीं जाता, एडवाइस देती है उन्हें स्कूल जाने की। तो बहुत ही प्यार से साहिब बोल देता है कि मेरे आसपास यहाँ नेबरहुड में कोई स्कूल नहीं है, जिस दिन बनेगा चला जाऊंगा। तो यहां पर ऑथर उसके इस जवाब के बाद उससे बहुत ही मासूमियत से या बिना सोचे समझे एक सवाल कर देती हैं कि अगर मैं कभी स्कूल बनाऊंगी तो क्या तू मेरे उस स्कूल में आकर पढ़ेगा। और ऑथर की इस एक बात ने कहीं ना कहीं इतनी मतलब साहिब के दिल में एक होप जगा दी, एक आशा जगा दी, एक उम्मीद जगा दी कि क्या ये इंसान स्कूल बनवा सकती है। Sahib tells him that there is no school in the neighborhood. वो उसे बताते हैं हमारे नेबरहुड में कोई स्कूल नहीं है, और ऑथर बोलती है उसको एक उम्मीद दे देती है कभी ना कभी कहीं ना कहीं ऐसा बोलकर कि अगर मैं कोई स्कूल बनवाऊंगी तो बेटा तू आएगा क्या, जिससे उस बच्चे को ये लगता है कि शायद ये स्कूल बनवाएगी। वो एक कहीं ना कहीं फेक प्रॉमिस था, ठीक है, आ, जो कहीं ना कहीं उन्हें नहीं करना चाहिए था, बट उन्होंने वो जानबूझकर नहीं किया। ग्लिबली एक वर्ड यूज हुआ है, G L I B L Y. अगर आप अपना चैप्टर पूरा पढ़ेंगे line by line word to word आपको ये मिलेगा। तो क्योंकि वो उन्होंने अनजाने में पूछ लिया था, ठीक। कुछ दिनों बाद साहिब दौड़ा दौड़ा, मतलब पहले जब हमारी अ, अनीस जंग ने उससे ये सवाल किया, ठीक है, कि अगर मैं कोई स्कूल बनाऊंगी तो तुम आओगे क्या, तो उसने हाँ बोला, बोले हाँ जरूर आऊंगा। सवाल पूछते ही ऑथर को ये रियलाइज हो गया था कि मैंने एक बहुत ही बड़ी और खोखली बात इस बच्चे से कर दी है, मैंने एक बहुत ही बड़ी और एक खोखली बात इस बच्चे से कर दी है, एक ऐसा प्रॉमिस मैंने इस बच्चे से कर दिया है शायद जो मैं पूरा नहीं कर पाऊंगी। लेकिन फिर ऑथर को ये रियलाइज होता है कि इनकी दुनिया, इनकी लाइफ, इनकी सिचुएशन ऐसे हजारों लाखों प्रॉमिसेस से भरी हुई है जो कभी पूरे नहीं होते। अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज, अलग-अलग बिजनेसमैन, अलग-अलग बड़े-बड़े लोग शायद अपने फायदे के लिए आते हैं इन लोगों के पास, वोट्स के लिए आते हैं इन लोगों के पास, और इन लोगों से बहुत बड़े-बड़े वादे करके भी जाते हैं, लेकिन कोई भी वादा कभी भी आज तक पूरा नहीं हुआ। जिस तरीके के इलाके में ये लोग रह रहे हैं, जिस तरीके की कंडीशंस में रह रहे हैं, जो रिसोर्सेज इनके पास हैं, शायद उन सभी को ठीक करने के प्रॉमिसेस ये सभी पॉलिटिकल पार्टीज, ये सभी बिजनेसमैन, ये सभी बड़े-बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग इनसे करते हैं, बट कभी भी वो चीजें पूरी नहीं होती।
तो रियलाइज तो एकदम से हो गया अनीस जंग को कि ये तो एक बहुत खोखला प्रॉमिस मैंने इससे कर दिया। साहिब का पूरा नाम अगर आप जानेंगे तो वो है साहिब आलम। अब साहिब आलम जो उनका नाम है, इसके अंदर भी एक आयरनी है। आयरनी मतलब, आयरनी मतलब होता है एक व्यंग्य। कुछ चीजें ऐसी होती है कि आपको नाम तो सुनकर ऐसा लगेगा कि ओ माय गॉड, अगर किसी का नाम साहिब आलम है तो वो उस, उस नाम का मतलब है लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स, मतलब इस ब्रह्मांड का भगवान, लॉर्ड। और अगर उस बच्चे को कोई देखे तो उसकी कंडीशन ऐसी है कि वो कचरे के ढेर में एक रुपया या दस रुपए ढूंढ रहा है, राइट। सो साहेब का जो नाम दिया गया, शायद अनीस जंग बोलती है कि इसको खुद भी अपने नाम का मतलब नहीं पता होगा, और अगर इसे कभी पता भी चलेगा तो शायद ये खुद बिलीव नहीं कर पाएगा अपने नाम के इस मतलब से कि हो ही नहीं सकता, मेरा, मेरा नाम का मतलब ये है, मैं लॉर्ड हूँ यूनिवर्स का, that's not possible. So that's irony कि नाम ऐसा जिससे आपको एक्सपेक्टेशन कुछ हो but reality is something else, that is irony. But he is a rag picker, लेकिन वो एक रैग पिकर है, हेंस द आयरनी। तो आयरनी यही है। Ironical that he roams the street with other rag pickers. ये आयरॉनिकल है, लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स तो गली गली नहीं घूमेगा बाकी रैग पिकर्स के साथ, लेकिन यहाँ पर साहिब वो काम कर रहा है। सो दैट्स आयरनी कि किसी चीज को देखो तो वो कैसी दिखाई दे बट रियलिटी कुछ और हो, राइट। देखने में कुछ और है बट असलियत जो है वो कुछ और है। सो, uh, अब उन्होंने देखा कि जितने भी ये जो बच्चे थे ये सारे नंगे पैर रहते हैं। अनीस जंग ने क्या देखा कि ये जितने भी बच्चे हैं ये सब नंगे पैर रहते हैं। तो अनीस जंग ने उनसे फिर से एक सवाल कर लिया। क्या सवाल था वो? कि तुम लोग सब नंगे पैर क्यों रहते हो, चप्पल क्यों नहीं पहनते? फिर उन्हें रियलाइज होता है कि शायद ये एक ट्रेडिशन है, ठीक है, हमारे इंडिया के अंदर जो पोवर्टी स्ट्राइकन इंडिया है, जो गरीबी की चपेट में आया हुआ भारत है, शायद उस, उस एरिया की ये एक ट्रेडिशन है नंगे पैर रहना। अगर इनके पास जूते होते भी हैं तो भी ये नहीं पहनते। अब ये तीन चार बच्चे होते हैं, उनसे ये सवाल कर लेती हैं कि भाई तुम लोग नंगे पैर क्यों रहते हो, तो बच्चे क्या जवाब देते हैं? एक बच्चा बोलता है कि मेरे पास चप्पल ही नहीं है, दूसरा बोलता है कि मेरी मम्मी ने चप्पल इतनी ऊंचाई पर शेल्फ में रख दी थी कि मैं उतार के पहन नहीं पाया। एक बोलता है अगर मेरी मम्मी उतार के भी दे देती तो भी मैं नहीं पहनता। और उस बच्चे ने क्या पहने हुए थे? दो अलग-अलग तरीके के जूते पहने हुए थे जो फटे हुए थे।
और एक बोलता है मैंने आज तक अपनी जिंदगी में कभी जूते ही नहीं पहने, उसको डिजायर है जूते पहनने की। इस बात पर अनीस जंग को एक कहानी याद आती है आज से 30 या 31 साल पुरानी। और वो कहानी क्या होती है? वो कहानी ये होती है कि उडुपी एक जगह है, उडुपी एक जगह है। सो, uh, ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि बेयरफुट रहना, ठीक है, वो ऑब्जर्व करती हैं वो इस चीज को कि बेयरफुट रहना एक ट्रेडिशन है कहीं ना कहीं जो गरीबी की चपेट में आया हुआ भारत है उनका। अब उन्हें एक कहानी याद आती है एक प्रीस्ट की, प्रीस्ट के बेटे की जो नंगे पैर होता है, from a town name Udupi. कौन सी जगह से रिलेटेड? उडुपी से रिलेटेड। आज से 30 साल पहले की ये कहानी है। और वो जो बच्चा होता है रोजाना जब जाता है उस टेंपल के आगे से जब वो गुजरता है तो वो हमेशा ये प्रे करता है कि उसे एक जोड़ी जूते चाहिए, भगवान से वो हमेशा यही दुआ माँगता है, राइट। जब वो भगवान से बेटा जी ये दुआ माँगता है कि मुझे एक जोड़ी जूते चाहिए, वो रोजाना जाता है वहाँ पर। 30 साल बाद जब अनीस जंग वहाँ पर ही जाती हैं तो वो जो टेंपल होता है उसकी तो हालत काफी ज्यादा खराब होती है, अब वो टेंपल वहाँ पर नहीं होता। और वो जो बच्चा होता है ना जो रोजाना प्रे करता है, उसके पापा उस टेंपल के अंदर प्रीस्ट होते हैं, मतलब कि पंडित होते हैं। अब 30 साल बाद जब वो वहाँ जाती हैं तो वो देखते हैं कि वहाँ पर पूरा टेंपल वगैरह तो सब खत्म हो गया था, बट उसके पीछे एक नया पंडित आके रह रहा था। और वो देखते हैं कि एक छोटा सा बच्चा आता है, उसने ग्रे कलर की यूनिफॉर्म पहनी है और उसके पैरों में जूते हैं। वो हांफता हुआ आता है, एक चारपाई पे अपना बैग फेंकता है, लाल रंग की वहाँ पर चेयर लगी हुई है, और जब वो उसको देखती हैं तो वहाँ पर उसके पैरों में जूते होते हैं। तो उन्हें एकदम से वो 30 साल पुराना बच्चा याद आ जाता है जिसने भगवान से प्रार्थना की थी एक जोड़ी जूतों की। तो कहीं ना कहीं समय के साथ साथ पंडित के जो बच्चे हैं उन्होंने तो क्या कर लिया है, जूते पहनना सीख लिया है या उन्हें तो जूते मिल गए हैं, उन्होंने उस ट्रेडिशन को छोड़ दिया है, क्योंकि ये माना जाता था कि जो पंडित लोग होते थे ये जूते चप्पल नहीं पहनते थे, अगर पहनते भी थे तो खड़ाऊ पहनते थे, जो लकड़ी की चप्पल होती है ना वो पहनते थे, बट अब वो लोग पहनने लग गए हैं। लेकिन ये बोला जा रहा है कि ये जो गरीबी की चपेट में आया हुआ भारत है, इन्होंने इस चीज को एक ट्रेडिशन की तरह चला रखा है अभी भी, और अभी भी ये नंगे पैर ही रहते हैं ज्यादा, चाहे इनके पास पैसे हों चप्पल जूते खरीदने के या नहीं। क्लियर हो गई ये बात। अब यही सब है, ठीक है। उस बच्चे ने ग्रे यूनिफॉर्म पहना था और सॉक्स और शूज पहने हुए थे, बट काफी सारे रैग पिकर्स जो हैं वो अभी भी शूलेस रहना ही पसंद करते हैं।
अब ज्यादातर रिफ्यूजीज, अब देखिए rag pickers living in Seemapuri, हम क्या बात करेंगे अब, उन रैग पिकर्स की बात करेंगे जो सीमापुरी में रह रहे हैं। ज्यादातर जो रिफ्यूजीज, रिफ्यूजीज थे, शरणार्थी जो थे, जो आए थे बांग्लादेश से 1971 में, सीमापुरी के इलाके में ज्यादातर बांग्लादेश के शरणार्थी ही रह रहे थे 1971 में आए हुए, और ये आके यहाँ ड्वेल रहने लग गए थे। कहां पर? सीमापुरी में, a place on the periphery of Delhi. और ये जगह कहाँ है? दिल्ली के बिल्कुल बाहरी इलाके में है, ठीक है। तो पेरिफेरी का मतलब आउटस्कर्ट्स, आउटस्कर्ट्स मतलब बिल्कुल बाहरी इलाके में, दिल्ली, दिल्ली के बिल्कुल बॉर्डर की तरफ समझ लो। और ड्वेल मतलब रहने वाले। So they dwelling a structure of mud. अब वो रहते किन चीजों में है? मिट्टी के उनके घर हैं जिनके ऊपर टिन की या टारपलिन की छतें हैं, devoid of sewage, drainage and running water. कुछ नहीं है, ना सीवेज की कोई भी स-, मतलब बंदोबस्त है, ना ड्रेनेज का कोई बंदोबस्त है, ऐसे ही पानी वहां पर बह रहा है। मैंने आपको एक तस्वीर भी दिखाई, शायद आपने यहाँ पर अगर देखी होगी, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने एक यहाँ पर तस्वीर दिखाई थी जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्हीं, यहीं पर कूड़ा है, यहीं पर ये लोग रह रहे हैं, यहीं पर ये पानी वगैरह भी जो है वो इकट्ठा हो रखा है, राइट। सो ना सीवेज है, ना ड्रेनेज है, ना, अ, अच्छा पानी है, बहता हुआ पानी है, ऐसे ही, अ, कूड़ा करकट है चारों तरफ। बहुत ही बुरी कंडीशंस में ये लोग रह रहे हैं सीमापुरी के इलाके में। ये जो पिक्चर्स हैं ये सीमापुरी की ही हैं, ठीक है, सीमापुरी इलाके की ही पिक्चर्स है। इधर ही बांग्लादेश के 1971 में आए लोग जो है वो रह रहे हैं और रैग पिकिंग का काम कर रहे हैं। अब हम कहां पर थे? <clears throat> यस, सो, uh, ज्यादातर रिफ्यूजीज जो है वो माइग्रेट हुए हैं 1971 में बांग्लादेश से और ये यहाँ पर सीमापुरी में रह रहे हैं। उनके घर जो है वो मड के बने हुए हैं, मतलब पक्के घर उनके पास अभी भी नहीं है। 1971 में आए थे and still their condition is same, they do not have house, they just have their transit, uh, transit shacks. वही टेम्परेरी घर है उनके पास, वही कच्चे घर है उनके पास अभी भी। Lived here without an identity but with ration cards that enable them to buy grain. This is a very important part of the chapter. बोल रहे हैं कि वो लोग यहाँ पर जब रह रहे हैं, अब क्योंकि इन बच्चों से काफी ज्यादा घुल मिल गई थी, ठीक है, अनीस जंग, तो एक दिन वो इनको मतलब देखने के लिए जाते हैं कि एक्चुअल में सीमापुरी के जो इलाके में क्या होता है, ठीक है, वहां का, वहां का, वहां के लोग कैसे हैं, किस तरीके से रह रहे हैं। तो वो जब वहां जाती हैं तो वहां पर देखती हैं कि हालात बहुत ज्यादा खराब है, राइट, कि भाई घर जो है वो कच्चे हैं, ना सीवेज है, ना ड्रेनेज है, ना साफ पीने का पानी है, छतें टपक रही हैं, छोटे-छोटे घरों में ही बहुत सारे लोग रह रहे हैं, जानवर भी वहीं रह रहे हैं, वो खुद भी वहीं रह रहे हैं, पूरा ऐसा सब कुछ देखती हैं। अब वो वहां पर कुछ महिलाएं होती हैं, कुछ लेडीज होती हैं जिन्होंने काफी फटी पुरानी साड़ियां पहनी हुई होती हैं, और वो यहाँ पर उनसे पूछती हैं, बेटा जी और वो यहाँ पर उनसे पूछती हैं बेटा जी कि आप लोग अपनी बांग्लादेश की इतनी सुंदर सुंदर जगह छोड़कर, इतनी प्यारी प्यारी जगहें छोड़कर यहाँ पर आकर क्यों बस गए हो? What is the reason? है ना, इतनी प्यारे तुम्हारे खेत खलियान, तुम्हारे घर थे वहाँ पर, तुम वो इतनी सुंदर जगह छोड़कर यहाँ पर इस गंदगी में आकर क्यों बस गए हो? तो उस समय पर, उस समय पर वो जो लेडीज होती हैं, उन ग्रुप होता है उन लेडीज का जिन्होंने फटी पुरानी बिल्कुल ऐसी टैटर्ड साड़ीज पहनी हुई थी, वो जवाब देती हैं कि खाना जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम उन बड़े-बड़े खेत खलियानों का, उन घरों का क्या करेंगे अगर हमें रात को भूखे पेट सोना पड़ रहा है, तो हम अगर बच्चों को पालने के लिए हमारे पास खाना नहीं है, पैसे नहीं है, तो हमें वो घर, वो खेत खलियान नहीं चाहिए, हमें रोटी चाहिए। वो ये बात बोलती हैं। Lived here without an identity, अब ना यहाँ पर उनके पास इतने सालों से कोई आइडेंटिटी नहीं है, कोई आइडेंटिटी प्रूफ नहीं है, केवल राशन कार्ड है जिनकी वजह से उन्हें अनाज मिल जाता है सस्ते दरों पर। और सरकार जो है वो इन्हें राशन कार्ड इसीलिए प्रोवाइड करती है ताकि ये लोग वोट दे सकें और सरकार के लिए ये सभी लोग एक वोट बैंक है। खाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है आइडेंटिटी से, ये बात वहाँ पर जितनी भी लेडीज होती हैं वो बोलती है। तो इस, इस लाइन को याद रखना, food is more important than identity, food is more important than identity. Clear? अब इस टॉपिक के ऊपर बात होती है चैप्टर में कि garbage to them is gold. दोनों के लिए, पेरेंट्स के लिए और बच्चों के लिए, दोनों के लिए गार्बेज का अपना अपना इंपॉर्टेंस है। फॉर पेरेंट्स हम कहीं ना कहीं अगर बोले तो ये मीन्स ऑफ सर्वाइवल है। मीन्स ऑफ सर्वाइवल कहने का मतलब है जिंदा रहने का एक सोर्स है। लेकिन बच्चों के लिए ये जो गार्बेज है, रैप्ड इन वंडर्स, कि कब उन्हें कौन सी चीज मिल जाए, कब उन्हें कौन सी चीज मिल जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। क्लियर है? तो वो बच्चों के लिए वो मीन्स ऑफ सर्वाइवल नहीं है, उनके लिए तो कभी एक रुपया मिल गया, दस रुपए मिल गए, कभी कोई चांदी की चीज मिल गई, ऐसे है। तो गोल्ड वर्ड जो यहाँ पर यूज किया गया है, ये गोल्ड का मतलब सोना नहीं है, ये गोल्ड का मतलब है वैल्यूएबल चीज, और उनके लिए वैल्यूएबल एक रुपये का सिक्का भी उनके लिए काफी वैल्यूएबल है। और पेरेंट्स के लिए ये गोल्ड क्यों है, ये इतना वैल्यूएबल क्यों है? क्योंकि ये उनके जिंदा रहने का एक सोर्स है, that is why.
जैसे बोलते हैं ना कि तुम मेरे लिए चांद की तरह हो, सो चांद तो नहीं है ना, वो चांद की तरह है। दैट मीन्स इतनी प्यारी हो, इतनी खूबसूरत हो। वैसे ही उनके लिए वो गोल्ड की तरह है। दैट मीन्स वो उनके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है for survival in that Seemapuri area. So a rupee और a coin in garbage sustains their hope. अब वो जो एक रुपया मिल जाता है कभी गार्बेज के अंदर, कुछ भी मिल जाता है, वो उनकी उस होप को बनाए रखता है। And they keep scrounging in the hope of finding more. और फिर वो उसमें ढूंढते ही रहते हैं, ढूंढते ही रहते हैं, ढूंढते ही रहते हैं कि शायद उन्हें कुछ और भी वहां पर मिल जाए। Right. Saheb's yearnings, yearns to play tennis, मतलब उसकी क्या-क्या इच्छाएं थी, उसकी क्या-क्या डिजायर्स थी, उसकी क्या-क्या चाह थी। एक दिन वो साहिब को एक टेनिस का कोर्ट होता है, वहां पर उसके गेट पर खड़ा हुआ देखती हैं और उसने टेनिस के जूते पहने हुए थे और उन जूतों में एक छेद था। वो जो छेद था जूतों के अंदर, वो दिखा रहा था कि शायद किसी एक अमीर बच्चे के जूते वो थे जिसने अब ये छोड़ दिए थे, रिटार्डेड थे, और अब ये इस बच्चे के पास थे, हमारे साहिब के पास। साहिब को वो गेम काफी ज्यादा अच्छा लगता था, लेकिन वो अंदर नहीं जा सकता था। वहां उस टेनिस क्लब के गेट पर एक गार्ड बैठा होता था और अक्सर वो उस गार्ड को मतलब बातचीत करके वो गार्ड जो है कभी-कभी उसको अंदर जाने देता था। ठीक है, जो ये चीज दिखाई गई है ना कि गार्ड कभी-कभी साहिब को अंदर जाने देता था, ये उस सोसाइटी का वो एरिया दिखाया है, वो लोग दिखाए हैं जो इन लोगों के प्रति काइंड भी है। सारे लोग ऐसे नहीं है कि इनके साथ वो कर रहे हैं, कुछ अच्छे लोग भी समाज के दिखाए हैं जो इनके डिजायर्स को समझते हैं। तो कभी आसपास कोई नहीं होता तो वो उससे अंदर जाने देते हैं। वो किसी एक अमीर बच्चे के जूते होंगे जो उसने पहन रखे थे, कहीं ना कहीं वो चीजें उसकी पहुंच से बाहर है। वो गेम उसे बहुत ज्यादा पसंद है पर शायद वो कभी नहीं खेल पाएगा। वो ड्रेस, वो जूते उसे काफी ज्यादा पसंद है पर शायद कभी वो नहीं पहन पाएगा। वो जूते जो उसने पहने हैं किसी और बच्चे के हैं, शायद उसके लिए वो इतने इंपॉर्टेंस के नहीं थे, बट साहिब के लिए वो काफी ज्यादा वैल्यूएबल थे। सो, कुछ दिनों बाद हमारी जो अनीस जंग है वो देखते हैं कि साहिब जब अपना वो झोला लेकर गलियों में घूमता रहता तो उसके चेहरे पर एक केयरफ्री लुक था, कोई टेंशन वाला लुक नहीं था। लेकिन कुछ समय बाद वो देखते हैं कि उसके हाथ में एक कैनिस्टर है, ठीक है, एक मेटलिक कोई, अ, वो है, केतली लगा लो, ठीक है, और वो एक टी स्टॉल पर काम करने लगा है जहां पर उसे आठ सौ रुपए प्रति महीने मिलते हैं। Can you imagine a small kid, एक छोटा सा बच्चा जो जिसकी खेलने कूदने की, पढ़ने लिखने की उम्र थी, वो अभी क्या कर रहा है, वो कहीं ना कहीं अभी, आम, काम कर रहा है, शायद उसकी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो बताता है अनीस को कि अब मुझे यहाँ पर काम मिल गया है, पॉइंट आउट करते हुए दिखाता है, देखो अब मैं वहां काम करता हूं, मुझे आठ सौ रुपए पर मतलब पर मंथ मिलता है और मुझे दोनों समय का खाना भी मिलता है।
छीन लिया उसका बचपन। अब वो किसी और के अंडर काम करेगा, वो जैसा बोलेगा इसको वैसा करना पड़ेगा, डांट सुननी पड़ेगी, सब कुछ करना पड़ेगा। तो ऑथर से वो मिलता है, स्टील कैनिस्टर उसके हाथ में होता है और वो मिल्क लेकर जा रहा होता है अपने एम्प्लॉयर के लिए, मतलब जहां पर भी वो काम करता है उसके लिए। एंड उसके चेहरे पे से वो जो एक केयरफ्री लुक था वो कहीं ना कहीं अब खत्म हो गया था। वो लुक अब कहीं ना कहीं बिल्कुल खत्म हो चुका था। अब साहिब जो है वो एक चाय की दुकान पर काम करता था, एक टी स्टॉल पर काम करता था। और इस वाले पॉइंट को सबसे ज्यादा याद रखना, लिखा हुआ है steel canister appears heavier than the plastic bag, कि ये जो स्टील का कैनिस्टर था, ये जो केतली थी स्टील की या जो भी एक बर्तन था स्टील का, ये ज्यादा भारी था उस झोले से जो ये अपने कंधे पर इतनी आसानी से टांग कर गली गली में भागता हुआ घूमता था। लेकिन अब ये जो केतली थी ये उसे भारी लग रही थी। क्यों? क्योंकि अब उसके कंधों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, अब वो किसी के और अंडर काम कर रहा था, राइट? अब उसका बचपन उससे छीन लिया गया था, अब वो आजाद नहीं था और इसीलिए वो केयरफ्री लुक, अब वो अपना ओन मास्टर नहीं था। He was no longer his own master. ये लाइन मिलेगी आपको अपनी बुक में। He was no longer his own master. अब ऐसा दिख रहा था उसकी शक्ल से कि वो बर्डन्ड और अनहैप्पी फील कर रहा था। अब वो अपनी लाइफ का ओन मास्टर, मतलब अपनी जिंदगी का मालिक जो हम कह सकते हैं ना, वो नहीं था। And an employee with no freedom, अब वो कहीं ना कहीं एक एम्प्लॉय था जिसके पास कोई भी आजादी नहीं थी। सो, ये था हमारा मुकेश का, सॉरी साहिब का, मैं बार बार मुकेश बोल देती हूँ। ये था हमारी साहिब की कहानी। And I wish and I hope कि ये कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी। आप लोगों के जो भी डाउट्स हों आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। कोई भी वर्ड जो आपको समझ में ना आया हो, कहानी का कोई भी हिस्सा जो आपको समझ में ना आया हो, प्लस आपको अपनी ये वाली स्टोरी एक बार line by line word to word read जरूर करनी है। स्टोरी को रीड करना एनसीईआरटी से, बुक से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। मैंने आपको प्लॉट वगैरह सब कुछ कहानी का बता दिया है, मीनिंग्स बता दिए हैं। फिर भी आपको कोई डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर उस डाउट को लिखिए और मुझे बताइए। आपको बुक में कोई डाउट आता है आप मुझे बताइए, मैं वो डाउट आपका क्लियर करूंगी। Bye bye guys, take care and all the best.